जब आंखों में अरमान लिया, मंजिल को अपना मान लिया, तो मुश्किल क्या आसान क्या, जब ठान लिया तो ठान लिया। नमस्कार एवरीवन, RANKERS ENGLISHEDUCATION के इस प्यारे से प्लेटफॉर्म पे आप सबका दिल की गहराइयों से स्वागत है। आज हम लोग बात करने वाले हैं आप तमाम लोगों के बीच के कंफ्यूजन का, आप तमाम दोस्तों के दिल और दिमाग में ये क्वेश्चन बहुत दिनों से मूव कर रहा है, बहुत दिनों से सर्कुलेट कर रहा है। सारे के सारे चीजों का सॉल्यूशन मैं आज आपके सामने पेश करने वाला हूं। आज हम लोग बात करने वाले हैं कि सर इंग्लिश किस प्रकार से सीखी जा सकती है, क्या हम इंग्लिश बोल सकते हैं? तो मेरा जवाब होगा कि सर बिल्कुल बोला जा सकता है। कुछ पॉइंट्स आपको दिल और दिमाग में अच्छे तरीके से फिट करके चलने हैं, क्योंकि आप कहीं पर भी जाकर के देखो मेरे भाई, आपको जहां मन है वहां जाकर के देखो, हर लोग इंग्लिश में बातें करना स्टार्ट कर दिए हैं। और खास करके इंडिया में इंग्लिश सेकेंड लैंग्वेज के रूप में जब इस्तेमाल हो ही गया है तो आप लोगों को इंग्लिश आना बहुत ज्यादा जरूरी है। आज हम ये भी बात करने वाले हैं कि मैं इंग्लिश किस प्रकार से सीखा हूं, जिसकी वजह से मैं लाखों बच्चों को अभी तक इंग्लिश पढ़ा चुका हूं और इनफैक्ट अभी भी पढ़ा ही रहा हूं। इतना ही नहीं, आप किसी बच्चे के सामने जाओगे तो बच्चे भी इंग्लिश में बात करना स्टार्ट कर दिए हैं। किसी होटल में जाओगे तो होटल के वेटर जो होते हैं ना, वो भी इंग्लिश में बात करना स्टार्ट कर दी है मेरे भाई। इसका मतलब अब आपको भी इंग्लिश आना बहुत ज्यादा जरूरी हो चुका है। तो चलिए कुछ स्टेप्स है जिसको फॉलो करना पड़ेगा आपको, उन्हीं स्टेप्स के ऊपर काम करना पड़ेगा। बिल्कुल आसानी से सीखी जा सकती है। It's just language my dear, परेशान होने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि सर हम लोग इंग्लिश सीखेंगे तो, लेकिन सवाल पैदा होता है कि सर सीखेंगे कैसे? तो इसके लिए सबसे ज्यादा जरूरी वाली बातें आपके सामने मैं पेश कर रहा हूं कि सर इंग्लिश अपने आप में एक लैंग्वेज है। जिस तरीके से हिंदी लैंग्वेज है, संस्कृत लैंग्वेज है, उर्दू लैंग्वेज है, मैथिली लैंग्वेज है, भोजपुरी लैंग्वेज है, एग्जैक्ट इसी तरीके से मेरे प्यारे साथियों इंग्लिश भी अपने आप में एक लैंग्वेज है और इसको सीखने के लिए बहुत ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है। जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि हम लोग हिंदी किस प्रकार से सीखे। हम लोग हिंदी तब सीखे मेरे भाई जब हम लोगों ने किसी से मुंह, किसी के मुंह से हिंदी में कोई बात सुनी, कोई वर्ड सुना और उस वर्ड को किसी के सामने जाकर के बोल दिया, किसी के सामने जाकर के चिपका दिया। धीरे धीरे हम लोगों को हिंदी आनी शुरू हो गई। एग्जैक्ट इसी तरीके से इंग्लिश के साथ भी होता है मेरे भाई। तो इसलिए सबसे पहला जो पॉइंट है वो है कि सर आपको सुनना पड़ेगा। सबसे पहला लिसनिंग बहुत ज्यादा जरूरी है। इसके बाद मेरे प्यारे साथियों लिसनिंग के बाद स्पीकिंग, जो चीज आप सुने हो उसको बोलने की कोशिश करो, यह भी बहुत ज्यादा जरूरी है। तीसरा रीडिंग और चौथा राइटिंग। ये चीज तो आपके दिल और दिमाग में पहले से है, लेकिन कुछ और बातें मैं बताना चाहता हूं जो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है और वो ये है मेरे भाई, बेसिक इंग्लिश वोकेबुलरी वर्ड्स। इसके बारे में डिस्कशन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। सबसे पहली बात, बहुत सारे लोग ये बोलते हैं कि सर मैं इंग्लिश बोलना तो चाहता हूं लेकिन मेरे दिल और दिमाग में वर्ड्स ही नहीं आते हैं, मेरे दिमाग में सब शब्द आते ही नहीं है कि सर इसका इंग्लिश क्या होगा। तो इसके लिए सबसे ज्यादा जरूरी है मेरे भाई कि आप कुछ वर्ड्स को अच्छे तरीके से लर्न कर लो, कुछ वर्ड्स को आप याद कर लो मेरे भाई, बहुत अच्छे तरीके से उस पर प्रैक्टिस कर लो।
मैं आपको नहीं बोल रहा हूं कि सबसे पहले दिन ही आप बड़े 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 सेंटेंसेस को बनाना शुरू कर दो, बड़े बड़े सेंटेंस बोलना शुरू कर दो। मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं बोल रहा हूं। मैं तो आपको ये बोल रहा हूं मेरी जान कि आप छोटे छोटे शब्द बोलना शुरू कर दो, छोटे छोटे वर्ड्स बोलना शुरू करो। इसके बाद धीरे धीरे ये सेंटेंस का रूप लेना स्टार्ट हो जाएगा। इस बात को दिमाग में डाल लीजिएगा। जैसे फैन, चेयर, बुक, पेन, छोटे छोटे जो वर्ड्स होते हैं ना, उसको दिमाग में अच्छे तरीके से डाल लो। बहुत सारे वर्ड्स हैं जो छोटे छोटे, gun, city, five, cry, ear, correct, flower, behave, forgive, anticipate, absolutely, certain, begin, catch, बहुत सारे ऐसे वर्ड्स हैं मेरे भाई जिसको आप याद कर लो, जिसको आप लर्न कर लो और इसके बाद किसी के सामने आप बोलना शुरू कर दो। जैसे आप क्लासरूम में जाओगे, सर बोले मिस्टर रोहन, आप क्या बोलते हो? यस सर, यस सर, अपने आप पे इंग्लिश है। पहले वर्ड्स बोलना स्टार्ट करो मेरे भाई, पहले वर्ड्स बोलना स्टार्ट करो, धीरे धीरे आप सेंटेंस बोलना स्टार्ट कर दोगे। मैं यही नहीं कहता हूं, पहले आप किसी भी लैंग्वेज में चलना शुरू करो मेरे भाई, और कब आप दौड़ना सीख जाओगे आपको पता तक नहीं चलेगा। बात समझ में आया? इसके बाद जब छोटे छोटे वर्ड्स आपके सामने आ जाएंगे ना, तो आप ग्रुप डिस्कशन करना स्टार्ट करो, लोगों के बीच बैठ करके बातें करना स्टार्ट करो, लोगों को सुनना स्टार्ट करो कि सामने वाले किस तरीके से बोल रहा है, हम किस तरीके से बोल सकते हैं। पहली बात, group discussion is very much important. आपके दिमाग में एक बात आएगा कि सर मेरे सामने तो कोई लोग ही नहीं है, मेरे सामने ऐसे कोई लोग है ही नहीं जो इंग्लिश के अंदर बात करते हो, तो मैं कैसे सीख पाऊंगा? अरे भैया, डिजिटल युग आ चुका है, अब आपको लोगों की सहारे की जरूरत नहीं है। आप अपना कैमरा निकाल सकते हो, वहां पे आप कुछ टॉपिक्स, जैसे मान लो कि ऑनलाइन एजुकेशन आपने सेलेक्ट किया, उस ऑनलाइन एजुकेशन को पहले किसी गूगल पे, मतलब गूगल पे जाकर के या फिर किसी बुक्स में जाकर के पढ़ो और वहां से उसको पढ़ करके कैमरा के सामने बोलना स्टार्ट करो कि ऑनलाइन एजुकेशन कितना बेनिफिट है, उससे क्या लॉस हो सकते हैं, इस सबको समझो अच्छे तरीके से और उसको एक्सप्लेन करने की कोशिश करो। टॉपिक चुनो और उस टॉपिक के ऊपर बात करना स्टार्ट करो। ग्रुप डिस्कशन में यही तो होता है मेरे भाई, बहुत सारे लोग एक टॉपिक पे आ, एक टॉपिक को घर से प्रिपेयर करके आते हैं और लोगों के सामने उसको एक्सप्रेस करते हैं। ये कुछ और बोलते हैं, ये कुछ और बोलते हैं, ये कुछ और बोलते हैं और सब लोग इंग्लिश में बोलते हैं। तो धीरे धीरे सुनते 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 आपको इंग्लिश बहुत हद तक आ जाएगी। लेकिन बहुत सारे लोगों के बीच में यह भी कंफ्यूजन है कि सर ऐसा बता दीजिए ना कि ग्रामर का वो कौन सा कॉन्सेप्ट है, ग्रामर के वो कौन से तरीके हैं, कौन सा ग्रामर का वो टॉपिक है जो इंग्लिश बोलने में काफी ज्यादा मदद कर सकती है। लेकिन इसको बताने से पहले एक बात मैं फिर से बोलना चाहूंगा, सबसे पहले आप लिसन, सुनो, दूसरी बात कि जो चीज सुने हो उसको बोलो, तीसरी बात मेरे प्यारे साथियों, जब आप किताब पढ़ते हो या फिर जब आप कोई भी चीज पढ़ते हो, कोई भी चीज पढ़ते हो तो उसको बोल करके पढ़ो, और बोल करके नहीं, काफी तेज बोल करके पढ़ना है। यानी बोलना तो है लेकिन लाउडली बोलना है, बोलना तो है मेरे भाई लेकिन लाउडली बोलना है। इतनी बातें समझ में आ गई? आप बोलोगे सर बिल्कुल समझ में आ गई। तो आगे हम लोग बात करते हैं कुछ ग्रामर के टॉपिक को लेकर के। तो जरा सा देखिए मेरे भाई, जो आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
बेसिक बेसिक चीजों को सीखना स्टार्ट कर मेरे भाई, मैं बार बार ये बातें बोल रहा हूं। जनरल प्रेजेंट, जैसे इस एम आर के बारे में, इस एम आर का यूज देख लो, आई के साथ एम का इस्तेमाल करते हैं, यू के साथ आर का इस्तेमाल करते हैं, वी के साथ आर का इस्तेमाल करते हैं। ये प्रेजेंट की बात कर रहा हूं। जैसे मैं एक लड़का हूं, I am a boy. तुम एक लड़की हो, यू आर अ गर्ल। बात समझ में आया? वह एक लड़का है, ही इज अ बॉय, या फिर डेट इज अ बॉय। इस तरीके से आपको तैयार करना पड़ेगा। बेसिक बेसिक चीजें आपको पता होनी चाहिए। इसके बाद जनरल पास्ट वाज वर का इस्तेमाल, जैसे आई के साथ वाज का इस्तेमाल करेंगे। आ, जैसे आ, मैं एक टीचर था, आई वॉज अ टीचर। मैं एक विद्यार्थी था, आई वॉज अ स्टूडेंट। मैं एक तेज विद्यार्थी था, I was an intelligent boy. बात समझ में आया? तो आपको सबसे पहले बेसिक बेसिक सेंटेंसेस को बनाना शुरू करना पड़ेगा। बेसिक बेसिक सेंटेंस के अंदर आप बात करना शुरू कर दोगे मेरे भाई, धीरे धीरे आपको हर चीज आ जाएगी। सबसे पहला मैंने क्या बोला, जनरल प्रेजेंट इस एम आर की यूज के बारे में पढ़ लो मेरे भाई, और पढ़ नहीं लो, इनफैक्ट प्रैक्टिस करो, और प्रैक्टिस केवल सुन करके नहीं, बोल करके, अरे बोल करके ही नहीं, लाउडली बोल करके, काफी तेज बोल करके मेरे भाई। इसके बाद जनरल पास्ट वाज वर के बारे में जान, जानकारी ले लो। टेंसेस, टेंस पढ़ना बहुत ज्यादा जरूरी है। एक्टिव पैसिव जो वॉइस आता है वो पढ़ना जरूरी है। बेसिक प्रेपोजिशन पढ़ना जरूरी है, और कंजंक्शन पढ़ना बहुत जरूरी है। कंजंक्शन के सहारे आप सेंटेंस को बड़ा कर सकते हो। जैसे मैं ईमानदार हूं, I am honest, लेकिन मैंने बोला मैं ईमानदार और तेज हूं, I am honest and intelligent. And conjunction है, दोनों को जोड़ करके सेंटेंस को बड़ा कर दिए, यानी कंजंक्शन का इस्तेमाल भी आना बहुत ज्यादा जरूरी है। जैसे प्रेपोजिशन, प्रेपोजिशन में जैसे मैंने बोला कि मैं घर पर हूं, मैं घर पर हूं, I am at home, I am at home, at अपने आप में प्रेपोजिशन है। मतलब मेरे भाई कुछ बेसिक ग्रामर के बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। हाँ, जैसे आई के साथ एम का इस्तेमाल होगा, ये बातें आपको पता है। फिर आप बोलोगे कि सर ये बात हम कैसे समझ पाएंगे, तो सुनना स्टार्ट करो। अब मैं कुछ बातें आपको बता रहा हूं जो आपके लिए रामबाण साबित होगा, जरा गौर से सुनो। सबसे पहली बात और सबसे बेसिक बात आपके सामने मैं बता रहा हूं, इस बात पर डिस्कशन करना स्टार्ट कर देना मेरे भाई। देखो सबसे पहली प्रैक्टिस, जो चीज आप पढ़ रहे हो, जैसे इस एम आर का इस्तेमाल आपने पढ़ लिया, उसको घर पे प्रैक्टिस कीजिए, मिरर के सामने जाकर के प्रैक्टिस कीजिए, कैमरा फोन के सामने जाकर के आप प्रैक्टिस कीजिए और प्रैक्टिस कीजिए और जोर जोर से बोलिए मेरे भाई, उन चीजों को जोर से बोलिए, स्पीक लाउडली माय डियर। और इसके बाद जब आप बोलना शुरू करोगे ना, तब आपके अंदर कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि नहीं मैं इन टॉपिक्स के ऊपर बात कर सकता हूं, मैं इन इन टॉपिक्स के ऊपर बात कर सकता हूं। और जब कॉन्फिडेंस आ जाएगा तो आप किसी ग्रुप डिस्कशन जहां पे भी होगा वहां पे आप अव्वल होगे मेरे भाई, वहां पे आप जाकर के कॉन्फिडेंटली कोई भी बात रख सकते हो। बात समझ में आया? तो ये सारे के सारे स्टेप्स को फॉलो करो मेरी जान, और आप डेफिनेटली बहुत हद तक सीख जाओगे। मेरी बात तो सुनो, हर चीज इंग्लिश में सुनना स्टार्ट करो। अरे भैया कुछ दिन तक परेशानी होगी, लेकिन जब जोश और जुनून आपके अंदर आ जाएगा ना, जब सीखने की ललक आ जाएगी ना मेरे भाई, डेफिनेटली मैं बोल रहा हूं कि आप बहुत जल्दी सीख सकते हो। सर ये एक लैंग्वेज है जिसको सीख सकते हैं, ये कोई गलत चीज नहीं है, गलत काम नहीं है। बात समझ में आया? थोड़ा सा टाइम लगेगा मेरे भाई, लेकिन आप बड़े आसानी से सीख सकते हो। मैं बार बार ये बातें आपसे बोल रहा हूं। तो इस सारे के सारे चीजों पे अमल करना स्टार्ट करो मेरे प्यारे साथियों। Definitely you will become a fluent English speaker very soon. बात क्लियर है? बहुत जल्दी आप सीख जाओगे, परेशान होने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। गॉट माय पॉइंट? तो चलिए मिलते हैं हम लोग अगली क्लास में, तब तक के लिए bye bye, take care, love you all and जय हिंद एवरीवन। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, लाइक कर लेना और वीडियो को शेयर कर देना। बात क्लियर है? चलिए bye bye and take care.